हेलो फ्रेंड्स, आज के वीडियो में हम डिस्कस करने वाले हैं कुछ एंटी एलर्जिक medicine के बारे में। एंटी एलर्जिक medicine यानी वो medicine जो एलर्जिक कंडीशन को ठीक करने के लिए प्रयोग में ली जाती है। एंटी एलर्जिक कंडीशन जैसे कि स्किन रैशेज होना, यानी स्किन पे जो है रैशेज हो जाती है, स्किन जो है त्वचा जो है लाल हो जाती है, उस पर जो है रैशेज हो जाते हैं, स्किन पे जो है पिंपल्स हो जाते हैं, यानी दाने दाने से स्किन पे हो जाते हैं, स्किन पे जो है बहुत ज़्यादा ईचिंग आती है, यानी खाज खुजली बहुत ज़्यादा आती है। इसके अलावा जो है ब्रीथिंग प्रॉब्लम यानी सांस लेने में जो है समस्या होती है, बॉडी स्वेलिंग यानी बॉडी पे जो है सूजन आ जाती है, स्वेलिंग इन लिप्स जो होठ होते हैं वहाँ पे भी जो है सूजन आ जाती है। इसके अलावा जो है रेनी नोज यानी नाक का बहना। तो फ्रेंड्स ये कुछ एलर्जिक सिम्टम्स है। जब भी पेशेंट को किसी प्रकार की कोई allergy होती है तो उनके अंदर जो है ये सिम्टम्स देखने को मिलते हैं। तो फ्रेंड्स आज के वीडियो में हम डिस्कस करने वाले हैं इन कंडीशन को ठीक करने के लिए जो एंटी एलर्जिक medicine का यूज़ किया जाता है उनके बारे में। तो चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं, बात करते हैं एंटी एलर्जिक tablet के बारे में। हमारी जो फर्स्ट medicine है वो है सिट्रिजिन, जो आपको ओकासेट के नाम से मिल जाती है। इसके अंदर जो है सिट्रिजिन टेन मिलीग्राम आता है। बात कर लेते हैं इसके कुछ यूज़ के बारे में। तो फ्रेंड्स जब भी पेशेंट को ईचिंग यानी खाज खुजली की समस्या हो रही है, उसको उसकी जो है रनिंग नोज यानी कि नाक बह रही है, स्नीजिंग यानी उसको छींकें आ रही है बार बार, और फ्रेंड्स किसी इंसेक्ट ने उसको बाइट कर लिया है, कोई छोटा मोटा जो है जहरीला कीड़ा, कोई चींटी या कोई मधुमक्खी ने काट लिया है, तो उस कंडीशन पे जो एलर्जिक रिएक्शन होता है उसको ठीक करने के लिए जो है सिट्रिजिन का प्रयोग किया जाता है। अब हम जानते हैं इसके डोज के बारे में। तो फ्रेंड जो सिट्रिजिन जो टेन एम जी आती है उसका जो डोज दिया जाता है वो दिया जाता है ओ डी, यानी एक एडल्ट को आप जो है पूरे दिन में टेन मिलीग्राम सिट्रिजिन दे सकते हो। अब हम डिस्कस करते हैं नेक्स्ट medicine के बारे में, नेक्स्ट टेबलेट के बारे में। नेक्स्ट टेबलेट है लिवोसिट्रिजिन, जो आपको ओकासेट एल के नाम से मिल जाती है। जो लिवोसिट्रिजिन है ये आपको पाँच एम जी, दस एम जी की जो है अलग अलग स्ट्रेंथ में देखने को मिल जाती है। और फ्रेंड्स जो लिवोसिट्रिजिन है ये सिट्रिजिन की लिवो रोटेटरी फॉर्म होती है, यानी जो लिवो रोटेटरी फॉर्म वाली जो टेबलेट होती है वो जो मूल टेबलेट होती है, अपनी जो मूल दवा होती है उनसे थोड़ी सी ज़्यादा इफेक्टिव होती है, उनसे ज़्यादा जो है इनका अच्छा रिजल्ट होता है। बात कर लेते हैं इसके यूज़ के बारे में। तो फ्रेंड्स अगर किसी पेशेंट को जो है सीजनल allergy की वजह से जो है उसकी रनी नोज यानी उसकी नाक बह रही है, उसको बार बार छींकें आ रही है, उसको जो है बॉडी पे ईचिंग यानी खाज खुजली की समस्या आ रही है, जो कॉमन कोल्ड वाले जो सिम्टम्स होते हैं उसमें जो है लिवोसिट्रिजिन काफ़ी ज़्यादा इफेक्टिव होती है। और फ्रेंड्स जो लिवोसिट्रिजिन है ये जो है मोंटेलुकास्ट के साथ भी जो है कम्बिनेशन में आती है। और जो लिवोसिट्रिजिन और जो मोंटेलुकास्ट का जो कम्बिनेशन आता है, जो आपको मोंटियर एल सी या और भी कोई ब्रांड नेम से जो है देखने को मिल जाता है। तो फ्रेंड्स इसका भी जो है एलर्जी कंडीशन में काफ़ी ज़्यादा इफेक्टिव रिजल्ट है।
बात करते हैं Levocetirizine tablet के डोज के बारे में। तो फ्रेंड्स जो लिवोसिट्रिजिन पाँच एम जी tablet होती है उसका जो डोज दिया जाता है वो बीडी डोज दिया जाता है, यानी दिन में दो बार जो है दी जाती है।
हमारी जो नेक्स्ट medicine है वो है फेनेरामीन, जो आपको एक फेमस ब्रांड नेम एविल के नाम से मिल जाती है, जिसके अंदर फेनेरामीन 25 मिलीग्राम आता है। बात करते हैं Avil tablet के यूज़ के बारे में। तो फ्रेंड्स जो Avil tablet है वो ईचिंग यानी पेशेंट को जब खाज खुजली की समस्या होती है, बहुत ज़्यादा खाज आती है, तो उस कंडीशन में जो है एविल का प्रयोग किया जाता है। इंसेक्ट बाइट, किसी पेशेंट को कोई मधुमक्खी, कोई चींटी या फिर जो है किसी कीड़े ने काट लिया हो और उसके वजह से जो है उसको एलर्जिक रिएक्शन हो जाती है, तो उस कंडीशन में जो है एविल का प्रयोग किया जाता है। और फ्रेंड्स एविल को जो है ज़्यादातर डेक्सोना जो एक steridol medicine है जिसके अंदर dexamethasone आता है, तो फ्रेंड्स एविल और डेक्सोना ज़्यादातर जो है ये दोनों medicine जो है पेशेंट को साथ में दी जाती है, जिससे जो है उसके जो एलर्जिक कंडीशन है उसको जल्दी जो है ठीक किया जा सके। और इनके अलावा पेशेंट को जो है रनी नोज की समस्या हो रही है, स्नीजिंग यानी बार बार छींकें आ रही है, तो इस कंडीशन में भी जो है एविल का प्रयोग किया जाता है। बात करते हैं इसके डोज के बारे में। तो फ्रेंड्स जो Avil tablet है जो जिसके अंदर फेनिरामीन 25 एम जी आता है, उसका जो डोज दिया जाता है वो एक अडल्ट को बीडी डोज दिया जाता है, यानी दिन में जो है दो बार जो है Avil tablet दी जा सकती है। नेक्स्ट जो टेबलेट है वो है फेक्सोफेनेडीन, जो आपको एलिग्रा नाम से मिल जाती है, जिसके अंदर फेक्सोफेनेडीन 120 मिलीग्राम आता है। बात कर लेते हैं इसके यूज़ के बारे में। तो फ्रेंड्स ये जो है ईचिंग यानी खाज खुजली की समस्या होती है, स्नीजिंग यानी बार बार छींकें आ रही है, बॉडी पे जो है रेडनेस हो गई है, बॉडी पे सूजन आ गई है, तो ऐसी कंडीशन में जो है फेक्सोफेनेडीन दी जाती है। और फ्रेंड्स जो फेक्सोफेनेडीन है ये ज़्यादातर जो है जो मोंटेलुकास्ट का जो कॉम्बिनेशन आता है, मोंटेलुकास्ट और जो फेक्सोफेनेडीन का जो कॉम्बिनेशन आता है उसको जो है ज़्यादातर पेशेंट को दिया जाता है। बात कर लेते हैं इसके डोज के बारे में। तो फ्रेंड्स इसका जो डोज दिया जाता है वो ओडी डोज दिया जाता है, यानी दिन में जो है फेक्सोफेनेडीन जो 120 मिलीग्राम आती है ये जो है दिन में एक टेबलेट दी जाती है। नेक्स्ट जो टेबलेट है वो है हाइड्रोक्सीजाइन, जो आपको Atarax 25 मिलीग्राम और एटारेक्स 10 मिलीग्राम के नाम से मिल जाती है और ये काफ़ी फेमस इसका ब्रांड नेम भी है। बात करते हैं अटारेक्स के यूज़ के बारे में। तो फ्रेंड्स ये जो है ईचिंग यानी खाज खुजली की जो समस्या होती है, जब पेशेंट को जो है स्केबीज हो जाती है, यानी जिसे हम रात की खाज भी बोलते हैं, तो इसमें जो है बहुत ज़्यादा पेशेंट को ईचिंग आती है, खाज खुजली की समस्या होती है, या फिर जो है किसी व्यक्ति को जो है जो प्राइवेट पार्ट होते हैं, जो जांघें वगैरह होती है, वहाँ पे जो फंगल इन्फेक्शन हो जाता है तो उस कंडीशन में जो है पेशेंट को बहुत ज़्यादा जो है सीवियर ईचिंग आती है, बहुत ज़्यादा खाज खुजली की समस्या होती है। तो फ्रेंड्स ऐसी कंडीशन में जो है एटारेक्स जो है एक बेस्ट medicine है। जब पेशेंट को अगर स्केबीज की समस्या है या फिर जो है उसको कोई फंगल इन्फेक्शन हो गया और वहाँ पे बहुत ज़्यादा ईचिंग हो रही हो तो उस कंडीशन में जो है एटारेक्स दी जाती है। और फ्रेंड्स ये जो एटारेक्स जो हाइड्रोक्सीजाइन जो टेबलेट आती है, ये ज़्यादातर जो रात को दी जाती है क्योंकि इसका जो है सेडिटेशन बहुत ज़्यादा है, यानी ये टेबलेट लेने के बाद आपको जो है बहुत ज़्यादा नींद आती है, इसलिए जो अटारेक्स टेबलेट आती है वो ज़्यादातर जो है रात को सोते समय जो है पेशेंट को दी जाती है। बात करते हैं इसके डोज के बारे में, तो फ्रेंड्स इसका जो डोज होता है ओडी डोज दिया जाता है। तो फ्रेंड्स ये थी कुछ एंटी एलर्जिक tablet जो एलर्जिक कंडीशन को ठीक करने के लिए जो है प्रयोग में ली जाती है। और फ्रेंड्स जो एलर्जिक कंडीशन होती है उनको ठीक करने के लिए जो है कुछ स्टेरॉयडल tablet का भी यूज़ किया जाता है, कुछ स्टेरॉयड medicine भी जो है दी जाती है, जैसे कि डेक्सोमेथासोन जो आपको डेक्सोना ब्रांड नेम से मिल जाती है, betamethasone जो आपको स्टेमिन फोर्ट के नाम से मिल जाती है, पेरेडिसोलोन जो ओमनिकोर्टिल और वाइसलोन के नाम से मिल जाती है जो पाँच एम जी और टेन एम जी की जो है स्ट्रेंथ में आती है। इसके अलावा जो है मिथाइल पेरेडिसोलोन मिल जाती है जो आपको मैप फोर के नाम से मिल जाती है, जिसके अंदर चार मिलीग्राम मिथाइल पेरेडिसोनोल होता है। और इसके अलावा Deflazacort सिक्स एम जी जो आपको डेफ कोड सिक्स के नाम से मिल जाती है। तो फ्रेंड्स ये कुछ steridol medicine है जो एंटी एलर्जिक कंडीशन में दी जाती है। जो anti allergic medicine होती है ज़्यादातर जो है इनको उनके कम्बिनेशन में दिया जाता है, उनके साथ ही जो है दिया जाता है। लेकिन फ्रेंड्स जो स्टेरॉयड medicine है ये लॉन्ग टर्म के लिए यूज़ नहीं करनी होती है क्योंकि इनके जो साइड इफेक्ट है बहुत ज़्यादा सीरियस साइड इफेक्ट देखने को मिलते हैं, इसलिए जो स्टेरॉयड medicine होती है वो शॉर्ट टर्म के लिए ही यूज़ में ली जाती है। तो फ्रेंड्स ये थी complete information anti allergic medicine के बारे में। उम्मीद करता हूँ ये इन्फॉर्मेशन आपको पसंद आई होगी। अगर इन्फॉर्मेशन आपको पसंद आई, इन्फॉर्मेशन अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक और शेयर ज़रूर कीजिए।